सादर जय श्री कृष्ण मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां व नित्य का राशिफल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं अति पुण्यदायिनी वैभव लक्ष्मी की व्रत कथा, पूजा विधि और इसके उद्यापन की विधि। तो जो भी स्त्री पुरुष इस व्रत को श्रद्धा के साथ करते हैं और इस व्रत कथा को श्रद्धा पूर्वक श्रवण करते हैं, उनके घर में धन धान्य सुख वैभव की कमी नहीं होती है और माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा दृष्टि उनके परिवार के ऊपर सदैव बनी रहती है। तो मित्रों, पूरे वीडियो को आप ध्यानपूर्वक देखेंगे तभी इसका संपूर्ण फल आपको मिलेगा। तो यह व्रत सौभाग्यशाली स्त्रियां करें तो उतना ही उत्तम फल उनको मिलता है। घर में यदि सौभाग्यशाली स्त्रियां नहीं हो तो कोई भी कुमारी का स्त्री इस व्रत को कर सकती है और स्त्री के बदले पुरुष भी इस व्रत को कर सकते हैं, या दोनों स्त्री पुरुष जोड़े सहित इस व्रत को करते हैं तो अनंत गुणा फलों की प्राप्ति होती है। यह व्रत पूरी श्रद्धा और पवित्र भावना से करना चाहिए, खिन्न मन से और बिना भावना से इस व्रत को नहीं करना चाहिए। यह व्रत शुक्रवार को किया जाता है। व्रत शुरू करते वक्त 11 या 21 शुक्रवार की मन्नत यानी संकल्प लेना चाहिए और इसकी पुस्तक में बताई विधि के अनुसार, शास्त्र की विधि के अनुसार इस व्रत को करना चाहिए। मन्नत जो है शुक्रवार पूरे होने पर विधि पूर्वक इसकी पुस्तक में बताई विधि के अनुसार इसका उद्यापन करना चाहिए। इसकी विधि बड़ी ही सरल है, किंतु शास्त्र की विधि के अनुसार व्रत नहीं करने पर इस व्रत का फल नहीं मिलता है। तो एक बार व्रत पूरा करने के बाद फिर से आप मन्नत फिर से कर सकते हैं, यानी फिर से इस व्रत को आरंभ कर सकते हैं। तो माता लक्ष्मी जी के अनेक स्वरूप हैं, उनमें उनका धन लक्ष्मी का स्वरूप, वैभव लक्ष्मी का स्वरूप है। माता लक्ष्मी जी को श्री यंत्र अति प्रिय होता है। तो व्रत करते वक्त पुस्तक में बताए हुए लक्ष्मी जी के हर श्री यंत्र को माता लक्ष्मी जी का स्वरूप मान करके प्रणाम करना चाहिए, तभी व्रत का संपूर्ण फल मिलता है। अगर हम इतना भी नहीं कर सकते हैं तो लक्ष्मी देवी हमारे लिए कुछ करने को तैयार नहीं होगी और माता लक्ष्मी जी की कृपा से भी हम वंचित रहेंगे। तो व्रत वाले दिन प्रातःकाल शीघ्र उठ करके स्नान कर लेवें और माता लक्ष्मी जी के नाम मंत्रों का जाप करते रहें, रटन करते रहें और पूरे भक्ति भाव से माता जी का दिन भर स्मरण आप करते रहें। तो शुक्रवार के दिन यदि आप प्रवास या यात्रा पर गए हों तो वह शुक्रवार छोड़ करके अगले शुक्रवार से इस व्रत को आरंभ करना चाहिए और यह व्रत अपने घर पर रह करके आपको करना चाहिए। और सब मिला करके जितने शुक्रवार की आपने मन्नत ली हो उतने शुक्रवार पूरे अवश्य करना चाहिए। और आपके घर में यदि सोना चांदी की कोई चीज़ नहीं हो तो इसके अलावा आप रुपया पैसा रोकड़ आदि पूजा में प्रयोग कर सकते हैं।
व्रत पूरा होने पर कम से कम सात स्त्रियों या आपकी इच्छा के अनुसार, जैसे कि ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन, एक सौ एक, एक सौ एक स्त्रियों को वैभव लक्ष्मी जी की पुस्तक कुमकुम का तिलक लगा करके भेंट स्वरूप देना चाहिए। जितनी ज़्यादा पुस्तक आप देंगे उतनी माता लक्ष्मी जी की कृपा दृष्टि मिलेगी, क्योंकि इस व्रत का प्रचार प्रसार अधिक होने से देवी लक्ष्मी जी की विशेष कृपा मिलती रहेगी। और व्रत के शुक्रवार को स्त्री यदि रजस्वला हो जाए, सूतक आदि हो जाए, तो उस शुक्रवार को छोड़ करके बाद वाले शुक्रवार से आपको यह व्रत आरंभ करना चाहिए। पर जितने शुक्रवार की मन्नत रखी हो उतने शुक्रवार पूरे अवश्य करना चाहिए। और व्रत वाले दिन हो सके तो उपवास करना चाहिए। और शाम को व्रत की विधि करके माता का प्रसाद लेकर के शुक्रवार आपको करना चाहिए। अगर न हो सके तो फलाहार या एक बार भोजन करके शुक्रवार का व्रत आपको करना चाहिए। अगर व्रत करने वाले का शरीर बहुत कमजोर हो, रोगी हो, तो भोजन ले सकते हैं। सबसे महत्व की बात यही है कि व्रत करने वाले दिन भर माता लक्ष्मी जी की पूरी श्रद्धा भावना के साथ आराधना करते रहें और ऐसा दृढ़ संकल्प रखें कि माता लक्ष्मी जी आपकी मनोकामना शीघ्र पूरी करेंगी। तो इसकी व्रत कथा इस प्रकार से है। इस व्रत कथा को इस दिन श्रद्धा पूर्वक सुनने से इस व्रत का संपूर्ण फल मिलता है। तो एक बड़ा शहर था, इस शहर में लाखों लोग निवास करते थे। तो पहले के ज़माने के लोग साथ रहा करते थे, एक दूसरे के काम आते थे, सहयोग देते हैं। पर नए ज़माने के लोगों का स्वरूप काफ़ी अलग हो गया है। सब अपने अपने काम में लगे रहते हैं, किसी को किसी की कोई परवाह नहीं होती है। घर के सदस्यों को भी एक दूसरे से कोई मतलब नहीं होता है। भजन, कीर्तन, भक्ति भाव, दया, माया, परोपकार जैसे संस्कार कम हो गए हैं। शहर में बुराइयां बढ़ गई थी। शराब, जुआ, रेस, व्याभिचार, चोरी, डकैती, बहुत सारे गुनाह शहर में होते रहते हैं। तो कहावत है कि हजारों निराशा में एक अमर आशा अवश्य छिपी रहती है। तो इसी तरह इतनी सारी बुराइयों के बावजूद शहर में कुछ अच्छे लोग भी रहते थे। ऐसे अच्छे लोगों में शीला और उसके पति की गृहस्थी मानी जाती थी। तो शीला थी धार्मिक प्रकृति की और संतोषी स्वभाव की थी। उसका पति भी विवेकी और सुशील सज्जन व्यक्ति था। शीला और उसका पति ईमानदारी से जीते थे। वे किसी की बुराई नहीं करते थे और प्रभु भजन में अच्छी तरह समय व्यतीत करते थे। उनकी गृहस्थी आदर्श गृहस्थी थी और घर के लोग उनकी गृहस्थी की सराहना करते थे। शहर के सभी लोग उनका सम्मान करते थे और सभी अच्छे से उनसे व्यवहार करते थे। तो शीला की गृहस्थी इसी तरह खुशी खुशी चल रही थी, पर कहा जाता है कि कर्म गति अकल हो जाती है। विधाता के लिखे लेख को कोई नहीं समझ सकता है। इंसान का नसीब पल भर में राजा को रंक बना देता है, रंक को राजा बना देता है। तो शीला के पति के अगले जन्म के कर्म भोगने बाकी रह गए थे। वह बुरे लोगों से दोस्ती कर बैठा था।
वह जल्द से जल्द करोड़पति होने के सपने देखने लगा, इसलिए वह गलत रास्ते पर चल पड़ा और करोड़पति के बजाय वह रोडपति बन गया। यानी कि रास्ते भटकते भिखारी जैसी उसकी हालत हो गई। शहर में शराब, जुआ, रेस, चरस, गांजा वगैरह बदियां फैली हुई थी, उसमें शीला का पति भी फंस गया। मित्रों के साथ उसे भी शराब की आदत लग गई। जल्द से जल्द पैसे वाला बनने की लालच में मित्रों के साथ रेस जुआ खेलने लगा। इस तरह बचाई हुई धन संपत्ति उसकी खत्म हो गई। पत्नी के गहने सब कुछ रेस जुए में उसने गम गमा दिए। इसी तरह एक वक्त ऐसा भी था कि वह सुशील पत्नी शीला के साथ मजे से रहता था और प्रभु भजन में सुख शांति से समय व्यतीत करता था। उसके बजाय उसके घर में दरिद्रता और भूखमरी फैल गई। सुख से खाने के बजाय दो वक्त के भोजन के लाले पड़ गए और शीला को पति की गालियां खाने का वक्त आ गया। शीला सुशील और संस्कारी थी। उसके पति के बर्ताव से बहुत दुख होने लगा, किंतु वह भगवान पर विश्वास करके बड़ा दिल रख करके दुख सहने लगी। कहा जाता है कि सुख के पीछे दुख और दुख के पीछे सुख अवश्य आता है, इसलिए दुख के बाद सुख आएगा ही, ऐसी श्रद्धा के साथ शीला प्रभु भक्ति में लीन रहने लगी। इस तरह शीला असह्य दुख सहते सहते प्रभु भक्ति में वक्त बिताने लगी। अचानक एक दिन दोपहर उनके द्वार पर किसी ने दस्तक दी। शीला सोच में पड़ गई कि मुझ जैसी गरीब के घर में इस वक्त कौन आन पड़ा है। फिर भी द्वार पर आए अतिथि का आदर करना चाहिए। ऐसे आर्य धर्म के संस्कार वाली शीला ने खड़े होकर द्वार खोला। देखा तो एक माजी खड़ी हुई थी। वे बड़ी उम्र वाली लगती थी, किंतु उनके चेहरे पर अलौकिक प्रकाश दिखाई दे रहा था। उनकी आंखों में से मानो अमृत बह रहा था। उनका भव्य चेहरा करुणा और प्रेम से छलक रहा था। उनको देखते ही शीला के मन में अपार शांति छा गई। वैसे शीला इस माजी को पहचानती नहीं थी, फिर भी उनको देख करके शीला के रोम रोम में आनंद छा गया। शीला माताजी को आदर के साथ घर में ले गई और घर में बिठाने के लिए कुछ भी नहीं था। अतः शीला ने सकुचा करके एक छोटी सी चद्दर पर उनको बिठाया। माता ने कहा कि क्यों शीला मुझे पहचानती नहीं है? शीला ने सकुचा करके कहा कि माँ, आपको देखते ही बहुत खुशी हो रही है, बहुत शांति मिल रही है। ऐसा लगता है कि मैं बहुत दिनों से जिसे ढूंढ रही थी वह आप ही हैं, पर मैं आपको पहचानती नहीं हूँ। माता ने हंस कर के कहा कि क्यों भूल गई? हर शुक्रवार को लक्ष्मी जी के मंदिर में भजन कीर्तन होते हैं, तब मैं वहाँ आती हूँ। वहाँ हर शुक्रवार को हम मिलते हैं। पति गलत रास्ते पर चढ़ चल गया, तब से शीला बहुत दुखी हो गई थी और दुख की मारी वह लक्ष्मी जी के मंदिर में भी नहीं जा, जा रही थी। बाहर के लोगों के साथ नज़र मिलाते भी उसे शर्म आने लगती थी। उसकी याददाश्त पर जोर दिया उसने तो यह माजी उसे याद नहीं आ रही थी। तभी माता ने कहा कि तू लक्ष्मी जी के मंदिर में कितने मधुर भजन गाती थी, अभी तू दिखाई नहीं देती है, इसलिए मुझे तेरे घर पर आना पड़ा। तू क्यों नहीं आती है? कहीं बीमार तो नहीं हो गई? ऐसा सोच विचार करके मैं तुझसे मिलने आई हूँ। माता के अति प्रेमपूर्ण शब्दों से शीला का हृदय पिघल गया, उसकी आंखों में आंसू आ गए। माँ के सामने वह बिलख बिलख करके रोने लगी। यह देख करके माता शीला के नज़दीक उसे करके और उसकी सिसकती पीठ पर प्रेम भरा हाथ फेर करके सांत्वना देने लगी। माता ने कहा कि बेटी, सुख और दुख तो धूप छांव जैसे होते हैं। सुख के पीछे दुख अवश्य आता है तो दुख के पीछे सुख भी आता है। तुम धैर्य रखो बेटी, तुझे क्या परेशानी है? तेरे दुख की बात मुझे बता, तेरा मन भी हल्का हो जाएगा और तेरे दुख का कोई उपाय तुझको मिल जाएगा। माता की बात सुनकर के शीला के मन में शांति मिली। उसने माता से कहा, माँ, मेरी गृहस्थी में भरपूर सुख खुशियाँ थी, मेरे पति भी सुशील थे, भगवान की कृपा से पैसे की बात घर में कोई कमी नहीं थी, सब प्रकार से संतोष था। हम शांति से गृहस्थी चलाते थे, ईश्वर भक्ति में अपना समय बिताते थे। यकायक हमारा भाग्य हमसे रूठ गया। मेरे पति को बुरी दोस्ती हो गई, बुरी संगत हो गई। बुरी मित्रता की वजह से वे शराब, जुआ, रेस, चरस, गांजा वगैरह खराब आदतों के शिकार बन गए। उन्होंने सब कुछ गंवा दिया और हम रास्ते के भिखारी जैसे बन गए। यह सुनकर के माता ने कहा कि सुख के पीछे दुख और दुख के पीछे सुख अवश्य आता है। ऐसा भी कहा जाता है कि कर्म की गति न्यारी होती है, हर इंसान को अपने कर्म भुगतने अवश्य पड़ते हैं। इसलिए तू चिंता मत कर, अब तू कर्म भुगत चुकी है, अब तुम्हारी सुख के दिन अवश्य आएंगे। तू माता लक्ष्मी जी की भक्त है। माँ लक्ष्मी जी तो प्रेम और करुणा के अवतार हैं। वे अपने भक्तों पर हमेशा ममता रखती है, प्रेम रखती है। इसलिए तू धैर्य रखकर माता लक्ष्मी जी का व्रत कर, इससे सब कुछ पुनः ठीक हो जाएगा। माता लक्ष्मी जी का व्रत कर, करने की बात सुनकर के शीला के चेहरे पर चमक सी आ गई। उसने पूछा, माँ लक्ष्मी जी का व्रत कैसे किया जाता है, वह मुझे समझाएं, मैं व्रत अवश्य करूंगी। तब माता ने कहा कि बेटी, माँ लक्ष्मी जी का व्रत बहुत सरल है। उसे वरद लक्ष्मी व्रत या वैभव लक्ष्मी व्रत कहा जाता है। यह व्रत करने वाले की सब मनोकामना शीघ्र पूरी होती है। वह सुख संपत्ति यश प्राप्त करवाने वाला व्रत है। ऐसा कह करके माता वैभव लक्ष्मी की विधि बताने लगी। बेटी, वैभव लक्ष्मी व्रत वैसे तो सीधा साधा सरल व्रत है, किंतु कई लोग यह व्रत गलत तरीके से करते हैं, अतः इसका फल उनको नहीं मिलता है। कई लोग कहते हैं कि सोने के गहने की हल्दी कुमकुम से पूजा करो, बस व्रत पूरा हो गया, पर ऐसा नहीं होता है। कोई भी व्रत शास्त्रीय विधि से पूर्वक करना चाहिए, तभी उसका फल मिलता है। सिर्फ सोने के गहने की पूजा करने से फल मिल जाता तो सभी आज लखपति बन जाते। सच्ची बात तो यह है कि सोने के गहनों का विधि विधान से विधि विधान से पूजा करना चाहिए और व्रत की उद्यापन की विधि भी शास्त्र की विधि के अनुसार करना चाहिए, तभी यह वैभव लक्ष्मी का व्रत का पूर्ण फल देता है।
यह व्रत शुक्रवार को आरंभ करना चाहिए। प्रातःकाल स्नान करके स्वच्छ वस्त्र पहनना चाहिए। सारे दिन मन में जय माँ लक्ष्मी, जय माता लक्ष्मी का रटन करते रहना चाहिए। किसी की चुगली नहीं करना चाहिए और शाम को पूर्व दिशा में मुख करके इसी तरह आसन पर बैठ जाना चाहिए। सामने एक पटला रख करके उसके ऊपर लाल वस्त्र या रुमाल आदि रखना चाहिए। रुमाल के ऊपर चावल का छो, छोटा सा ढेर बनाना चाहिए अथवा अष्टदल कमल बना देना चाहिए। उस ढेरी के ऊपर पानी से भरा हुआ तांबे का कलश रखना चाहिए। कलश के ऊपर एक कटोरी या प्लेट रखना चाहिए और उस कटोरी में सिर्फ सोने का गहना रखना चाहिए। सोने का गहना नहीं हो तो चांदी का चलेगा, चांदी का ना हो तो नगद रुपया पैसा उसमें रख सकते हैं। और बाद में शुद्ध घी का दीपक जला करके धूप सलाई या धूप बत्ती आदि जलाना चाहिए। माता लक्ष्मी जी के बहुत सारे स्वरूप होते हैं। माता लक्ष्मी जी को श्री यंत्र अति प्रिय होता है। अतः वैभव लक्ष्मी में पूजन विधि करते वक्त प्रथम श्री यंत्र और लक्ष्मी जी के विविध स्वरूपों का सच्चे दिल से दर्शन करना चाहिए। और श्री यंत्र का विधि पूर्वक पूजन भी आप कर सकते हैं यदि आपके घर में हो। उसके बाद लक्ष्मी स्तवन का पाठ करना चाहिए। बाद में कटोरी में रखे हुए गहने रुपयों को हल्दी, कुमकुम और चावल चढ़ा करके पूजा करना चाहिए। लाल रंग का पुष्प अवश्य चढ़ाना चाहिए। शाम को कोई मीठी चीज बना करके उनका प्रसाद रखना चाहिए। न हो सके तो शक्कर या गुड़ भी आप रख सकते हैं। फिर अपनी फिर आरती करके ग्यारह बार सच्चे हृदय से जय माता लक्ष्मी की जयकार करते हुए ग्यारह या इक्कीस शुक्रवार का यह व्रत करके दृढ़ संकल्प माता जी के सामने करना चाहिए और आपकी जो मनोकामना हो वह भी माता जी से कहना चाहिए, लक्ष्मी जी से विनती करना चाहिए। फिर माता का प्रसाद बांट करके थोड़ा प्रसाद स्वयं अपने लिए रखना चाहिए। अगर आप में शक्ति हो तो सारा दिन उपवास रखें, सिर्फ प्रसाद खा करके व्रत कर सकते हैं। शक्ति नहीं हो तो एक बार शाम को प्रसाद ग्रहण करते समय भोजन ले सकते हैं, अथवा यदि ज़्यादा ही शक्ति नहीं हो तो दो बार भोजन ले सकते हैं। और बाद में कटोरी में रखा हुआ गहना या रुपया रख देना चाहिए। कलश का पानी तुलसी क्यारे में डाल देना चाहिए और चावल पंछियों को डाल देना चाहिए। इस तरह शास्त्र की विधि के अनुसार इस व्रत को करने से उसका फल अवश्य ही प्राप्त होगा। इस व्रत के प्रभाव से सब प्रकार की विपत्तियां दूर होकर के व्यक्ति धनवान हो जाता है, सुख संपत्ति संपदा की कमी नहीं होती है और संतान न हो तो संतान प्राप्ति के योग बनते हैं। सौभाग्यवती स्त्री का सौभाग्य अखंड रहता है और कुंवारी स्त्रियों को मन भावन पति की प्राप्ति हो जाती है। जो मनोकामना होती है वह भी पूर्ण हो जाती है। तो शीला यह सुनकर के आनंदित हुई, फिर पूछा कि माँ, आपने वैभव लक्ष्मी का जो शास्त्रीय विधि इस व्रत की बताई है वैसे मैं अवश्य करूंगी, किंतु इसकी उद्यापन की विधि किस तरह से करना चाहिए कृपा करके बताने की कृपा करें।
तो माता ने कहा, ग्यारह या इक्कीस जो मन्नत तुमने रखी हो उतने शुक्रवार यह वैभव लक्ष्मी का व्रत पूरी श्रद्धा और भावना से करना चाहिए। व्रत के आखिरी शुक्रवार को शास्त्र की विधि के अनुसार उद्यापन करना चाहिए। यह मैं तुम्हें बताती हूँ। आखिरी शुक्रवार को खीर का नैवेद्य रखना चाहिए। पूजन विधि हर शुक्रवार को करते हैं वैसे ही करना चाहिए। पूजन विधि के बाद श्रीफल फोड़ना चाहिए। कम से कम सात कुमारी या सौभाग्यशाली स्त्रियों को कुमकुम का तिलक करके साहित्य संगम वैभव लक्ष्मी की एक एक पुस्तक उपहार में देना चाहिए। श्रृंगार की सामग्री दे सकते हैं इसके साथ में, और सबको खीर का प्रसाद देना चाहिए। फिर धन लक्ष्मी स्वरूप, वैभव लक्ष्मी स्वरूप माता लक्ष्मी जी की छवि को प्रणाम करना चाहिए। माँ लक्ष्मी जी का यह स्वरूप वैभव को देने वाला है। प्रणाम करके मन ही मन भावुकता से माता की प्रार्थना करते वक्त कहें कि हे माता लक्ष्मी, हे माँ वैभव लक्ष्मी, मैंने सच्चे हृदय से आपका वैभव लक्ष्मी का यह व्रत संपूर्ण किया है, तो हे माता लक्ष्मी हमारी जो मनोकामना हो वह पूर्ण करें। ऐसी मनोकामना माता जी के सामने कहना चाहिए और हम सभी का कल्याण हो, जिसे संतान न हो उसे संतान देना, सौभाग्यशाली स्त्री का सौभाग्य अखंड रखना, कुमारी लड़की को मन भावन पति देना। आपका यह चमत्कार वैभव लक्ष्मी जो व्रत करें उनकी सब विपत्ति दूर करना, सबको सुखी रखना। हे माता लक्ष्मी आपकी महिमा अपरंपार है। इस तरह माता जी से प्रार्थना करके माता लक्ष्मी जी का धन लक्ष्मी का स्वरूप का भाव से वंदन करें, प्रणाम करें तो इस व्रत का संपूर्ण फल मिलता है। जो मनोकामना होती है व्रत करने वाले की, वह मनोकामना इससे पूरी हो जाती है। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे माता महालक्ष्मी जी की विशेष कृपा दृष्टि आपके ऊपर, आपके परिवार के ऊपर सदैव बनी रहे। और आप हमारे वीडियो को लाइक करना नहीं भूलें। धन्यवाद। जय माता लक्ष्मी, जय श्री कृष्ण। फिर मिलेंगे।